नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले आपके लिए जो है इस्टीनो ग्राफर की जॉब जो है निकाल दी गई है SSC की तरफ से स्टाफ सेलेक्शन कमिशन ने गॉश्ण आपकी नई जॉब निकाल दी है SSC के अंदर आपको बता दू इस्टीनो ग्राफर जो है यहाँ पर जो जॉब निकाली गई है वो दो अगस्त को निकाली गई है ग्रेड़ सी और ग्रेड़ डी दौनों के लिए निकाली गई है तो आप से इस वीडियो में यही बात होगी कि यह जॉब किसके लिए है, कौन इसके लिए apply कर सकता है, minimum eligibility क्या है, syllabus क्या है, marking scheme क्या है, selection pattern क्या है, कितनी salary होगी, age limit क्या होगी, qualification क्या होगी, और nationality क्या क्या रहेगी, relaxation क्या क्या होंगे, सारा कुछ जुएवर discuss किया जाएगा, यह SSC, यानि Staff Selection Commission के Government of India के द्वारा, इस job को release जो किया गया है, उसके बारे में हम discuss करेंगे, मैं आपको बता दू, इसका जो notification है, वो 2 अगस्त को release करा गया है, 2023 यानि 2 अगस्त को release करा है, और उस notification को ही हम पूरा discuss करने वाले है, सबसे पहले जैसे आप देखेंगे, तो यह SSC के website पर आपको दिख जागा notification, कोई बड़ी बात नहीं है, आप इसको देखेंगे, तो SSC के website पर भी इस चीज को दिख रहा है, आप को description में लिंक मिल जाएंगे, वहां से आप जाकर इस इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो उनको यह जानना तो पहले बहुत ज़रूरी स्थीनोग्राफर क्या होता है, बहुत लोगे सोच रहे होंगे, यार स्थीनोग्राफर होता क्या है, हमें यही नहीं पता, तो हम इसकी जॉब के लिए अपलाए कैसे करें, तो सब डिसक करेंगे, और बट अगर आप देखेंगे, तो यह अगर SSC के तरफ से आया, तो यह एक government job है, और जो के एक central government job है, तो उसके बारे में हम पूरा discuss करने वाले हैं, सबसे पहले आप देख लीजे, यह notification इसको discuss कर रहे हैं, आपको यहाँ पे 23 अगस्त का समय दिया गया है, 2023 में apply करनेगा, और जो भी candidates अगर गलती करते हैं, form भरते में, अभी आप 23 अगस्त तक form भरेंगे, कोई गलती होती है, तो आप उसमें 24 और 25 अगस्त को जो है, उसमें change कर सकते हैं, दो दिन का समय है, October में आपका exam लिया जाएगा, यहाँ पे computer पे exam होने वाला है, जो भी इस exam को पास करेगा, interview को पास करेगा, उसी को job मिलेगी यह वाली, salary क्या होगी, वो समें discuss कर लेंगे, और October के मन्त में इसका exam है, आप देख सकते हैं, अगस्त में form भर रहे हैं, September पूरा ऐसे ही आपको मिल जाएगा, और October में इसका exam लिया जाएगा, हम यहाँ पर बात करेंगे, व अलग vacancy है, और grade D की अलग vacancy है, SSC मतलब SSC जो है, वो staff selection commission है, वो एक ऐसा commission है, जो अलग-अलग departments के लिए staff को select करता है, चाहे वो खास कर central governments के offices के अंदर, departments के अंदर, जो की पूरे इंडिया के अंदर होते हैं, अलग-अलग, जैसे आप देखेंगे, तो central administrative tribunal for stenographers, only stenographers के ल grade पे, जो होगा, pre-revised, आप देख सकते हैं, आपे, 4,600 रुपे grade पे है, grade पे मतलब यह आपके salary के उपर होता है, extra होता है, इसको इसका ऐसा नहीं होता है कि आपके salary में से अलग होता है, यह salary में से माइनस होता है, ऐसा नहीं होता है, यह आपका जो वो है, यह आपको अलग से दिया जाता है salary के साथ आपको जो पूरा salary मिलता है उसके अंदर इसको भी आपको दिया जाता है यह अलग से होता है आपका आपको दिखा दूदो यहाँ पर आपका stenographer का इस department में एक लिया जा रहा है grade C का इस बात को समझे यहां पर दो ग्रेड में ग्रेड A, C और D है ग्रेड वाइज आपका जो है लेवल अलग हो जाता है कि भाई ग्रेड C वाला जो है उसकी वैल्लीव जादा होगी मतलब कि उसके उसकी पोस्ट उपर रखी जाएगी लेवल वाइज और उसकी सेलरी अची होगी अब यहां पर देख लीजे कि एक ही वेकेंसी है जो कि यू आर कैटिगरी से है Central Board of Indirect Taxes and Customs Department of Revenue के अंदर आप देखेंगे तो यहां पर आपका जो है टोटल वेकेंसी 25 हैं जिसमें आप कैटिगरी वाइज देख सकते हैं सेम इसी तरीके ते सेंट्रल विजिलांस कमिशन के अंदर भी आप देखेंगे तो दो वेकेंसी हैं Department of Water Resources, River Development and Ganga, Reguvenation, Ministry of Jal Sakti के अंदर आता है यह और इन Ganga Food Control Commission इसमें आपका English Istino के लिया जा रहा है मतलब कि वो Istino Graffer जिसको English Language में टाइपिंग आती हो उसको लिया जा रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं कि भाई इसके लिए 5 वेकेंसी हैं इसी Department में ऐसा नहीं है कि आप SSC तो आपका exam conduct करा कि आपको recruit कराएगा लेकिन जो है आपको जिस Department में लेना है तो उसके साब्स आप 14 वेकेंसी है टोटल जिस मैं आपको बता दूँ यहां पर border road organization यानी कि बियारो के अंदर जे-ई for male candidates only तो stenographer में आप junior engineer के तौर पर male candidates अप्लाई करेंगे यहां पर total vacancy 26 और उसमें भी आप देखेंगे तो यह अलग से grade पे होगा 24 रुपे का अलग होगा है Bureau of police research and development के अंतर आप देखेंगे तो यहां पर भी दो vacancy है सेम यहां पर CBD यह जो आपको पर एक नाम दिखाया था मैंने department of revenue का उसका short में कर दिया है उसमें भी 392 vacancy है आप देखेंगे हम Central administrative Tribunal इसके अंतर आप देखेंगे तो इसमें इस्ट्रीनोग्राफर का जो है इस्ट्रीनोग्राफर के लिए सिरफ निकाली गई है जो कि 4 vacancy निकाली गई है सेम इस तरीके से आप चेक कर लेंगे यहां पर मैं आपको बताऊं तो DOP department का नाम है उपर आपने देखा हो का इसी का नाम तो उसके अंदर 427 vacancy और इस तरीके से जो है आप यह पूरा vacancy चेक कर लेंगे यानि कि आप देख लिए 1114 और प्लस 100 यानि कि 1214-7 यानि कि 1207 vacancy टोटल निकाली गई है आपके लिए जो कि SSC के तरफ से इस्टीनोग्राफर्स के लिए लिका लिए जो भी इस्टीनोग्राफर्स के लिए अप्लाई करें सबसे बहले reservation suitability बता देता हूं post के लिए अब द चीए आप अगा disability candidates में है तो s, st, w, b, n, r, w, sc, h, c और c ये सारे functional requirements अब fulfill करने है किस-किस को करने है जो law reason वाले candidate हो या फिर b मतलब blind candidate को fulfill करनी होगी है अब कोई h, h मतलब hard of hearing वाला candidate है जिसको सुनने में दिक्कत होती है उसको ये सब चीज़ा आनी चीए जैसे कि standing आनी च walking है और same इस तरी के साब देखेंगे, b मतलब bending है और इस तरी के साब देख लेंगे ये सब आने चाहिए, stenographer grade d के लिए यहाँ पर लिखा हो है आप देख सकते है, functional requirement मतलब है कि ये सब चीज़ा आनी चाहिए वो कर पा रहा हो, वो disabled candidate जो इस category में आ रहा है दूसरे column में, मैं ये वाली functional requirement fulfill करनी है, ये सब आपकी full होनी चाहिए, ये clear हो गया होगा, functional requirement में आप देख रहा है, जैसे कि S मतलब sitting है, ST मतलब standing है, walking, bending, ये सब आपको writing, reading ये सब आना चाहिए, आप ये देख सकते हैं, आप disability लिखे होए हैं सारे, अब हम next बात करेंगे, nationality apply करने के लिए, तो भाई, यहाँ पर nationality में बता दो, इंडिया से कहीं से भी आप apply कर सकते हैं, नेपाल, भुटान जैसे country से कर कोई candidate आ चुके है, permanently settle हुए इंडिया के अंतर, अपने पडिवार के साथ 1962 के 1st January से पहले पहले shift हुए थे, तो वो apply कर सकते हैं, साथ में Pakistan, Myanmar, Sri Lanka जैसे country से अग हैं, वो भी apply कर सकते हैं, हम हम बात करेंगे age limit के, तो 1 August को आपकी जो भी age होगी 18 होगी, अगर आपकी 18 age होगी 1 August 2023 को, तो आप apply करिए, सेम इस तरीके से 18 से 30 के बीच की age में आप apply कर सकते हैं, next time इसमें आगे बढ़ेंगे, तो हम देखेंगे भाई, category में आप देख सकते ह 18 साल का, disabled candidate को 10 साल का, इस तरीक से आपके relaxation लिखे हो है, आप relaxation चेक कर लेंगे, central government के employee जो होगे किसी department में, तो उनको भी age में relaxation है, अब हम बात करेंगे relaxation के आगे, process of certificate and format, यहाँ पर जो भी reservation category से apply कर रहे है, age में छूट लेने के लिए, तो उनको इतना याद रख रहा है कि उनको certificate submit करना है, form के साथ, ताकि उनको relaxation मिल पाए, वो form भड़ते में ही submit करा जाएगा, तभी आपको relaxation मिलेगा, माल लिजे कोई candidate ऐसा है, जो 30 साल का हो गया है, और वो 4 इस्थी नोग्राफर के लिए apply करना, तो उसको age में relaxation तभी मिलेगा, जब वो जो है, certificate जो है, अपने category का submit करेगा, चाहे वो male हो, female हो, कोई भी candidates apply कर सकता है, अब हम next list में बात कर रहे है, essential qualification यह है, candidate 12th pass होना चाहिए, board, किसी board university से, वो past हो अपना 12th, चाहे वो CBSC हो, ICSC हो, state board हो, government का कोई भी board हो, board exam अपना 12th pass होना चाहिए, किसी भी stream से हो सकता है, यह आपका minimum, जो है, qualification लिया जा रही है, अब हम बढ़ेंगे, how to apply, apply कैसे करना है candidate को, तो candidate को एक OTR करके registration होता है, SSC के website पे, one time registration, वो आप देख सकते है, video, जो आपका SSC phase 11 का था, उसमें form बरवाये गया था, जब, जो आपका, इसका job का था, तो उसमें आप देखेंगे, तो आपको पता लग जाएग पहले एक बार मैं registration होगा, फिर आप अपने, जो है, अपना registration ID, password डाल देंगे, जो आप बनाएंगे registration के समय, उसके बाद login करके आप देखेंगे, तो आपको stenographer का form दिखेगा, फिर आपको भरना कैसे है, उसमें अपना personal detail डाल दीजे, अपना ID की detail डाल दीजे, ID proof अपलोड करिए, 12th की mark sheet upload करिए, category certificate upload कर दीजे, और अपना जो है, यह सब करके, सारी details भरके, post select करके, वैसे तो grade, जो आप stenographer वाला grade, post select करेंगे, उसके form fees, जो आपकी है, उसको submit करके, जो है, आप submit कर सकते है, form को, यह तरीका होगा, यहाँ पर size भी लिखे हुए, photo sign के, आपको कि size म candidates होंगे, या disabled candidates होंगे, या ऐसे candidates होंगे, जो किसी reservation categories है, उनको fees pay नहीं करनी है, especially, सारे female candidates, जितने भी ओरते हैं, या फिर women candidates apply करेंगे, उनको fees नहीं pay करनी, चाहें, वो किसी भी category से हो, fees online pay होगी, जैसे कि आपको बताईए कि online form भरा जाएगा, और end में fees payment जो है, वो जो है, आपकी हो जाएगी, center of examination आपको बता देता हूँ, यहाँ पर center होगा, अब देगिए, सीतापूर, भागलपूर, मुझफफरपूर, पतना, आगरा, बरेली, कानपूर, लखनो, मिरट, प्रियाग, राज, वारा, नसीब, पुर्निया, इन जगाओ पर exam होगा, अल्दिकी बियार और उत्तर प्रतेस राज्ये के अंदर, यह जगाएं ऐसी है, इन city के अंदर exam होगा, इन city के अंदर आपका center कहीं भी हो सकता है, अगर आप इन state से apply कर रहे हैं, और अगर आप center selection में जो है, इन जगाओ को रखेंगे, तो आपका इधर ही center होगा, same, अड़माने, निकोबार, उडिसा, जारकंड, सिक्किम, वेस्ट, बंगाल जैसे, राज्ये से भी अगर आप apply करेंगे, तो आपका जैसे राची, पोर्ट बलेयर, भुवनेशवर, संभलपूर, गंग जाके इसाब से, scheme of examination आपको बता देता हूँ, computer पर exam होगा, exam तीन पार्ट में हो रहा है, general intelligence and reasoning, general awareness, English language and comprehension आएगा, English language and comprehension जो है, 100 नमर का होगा, ज्यादा इसलिए रखा गया है, क्योंकि ये exam stenographer का है, और में लिए अगर English वाला रहा, stenographer में, English language important रहेगी, typing की knowledge और उन सब के तो इसलिए जो है, ये post आप देखेंगे, तो यहाँ पर ये इसका syllable जो है, वो ज्यादा आ रहा है, और 2 गंटे का समय मिलेगा, 40 मिनट उनको मिलेंगे, जो disabled candidates होंगे, यहाँ पर exam में multiple choice questions रहेंगे, MCQ मतलब कि आपको option दिये जाएंगे, questions के, जो आपको सही लगता है, वो आपना टिक करेंगे, अगर there will be negative marking, one third mark की negative marking है, जैसे आप देख रहे हैं, कि यहाँ पर 50 question, 50 mark के आ रहे हैं, मतलब आप इसका उनला ये समझ सकते हैं, कि हर एक question, एक mark का रहा है, तो अगर आपका एक question भी गलत होता है, तो उसका one third 0.33 percent mark काटा जाएगा, इतना mark काटा आपका, जैसे माल लीजिए, आपके तीन सवाल गलत होता है, तो आपका एक number कट जाएगा, क्योंकि तीन सवाल पर one third marks काटा जा रहा है, तो आप देख सकते हैं, इस तरीके से marks के deduction होगा, अगर आपके कोई wrong answer होते हैं, यहाँ पर syllabus देख लिए है, जनल इंटेलिजेंस में syllabus लिखा हुआ जैसे की, space, visualization, problem solving, analysis, judgment, decision making, visual memory, और number series, non-verbal series, यह सब आएगा, general awareness में आप देख सकते हैं, यह में कुछ topic यहाँ पर बोल रहा हूँ, आप देख सकते हैं, यह में कुछ topic यहाँ पर बोल रहा हूँ, आप देख सकते हैं, जैसे की, history, cultural, geography, economic scene, economic scene, general quality, including Indian constitution and scientific research, etc., यह सरे questions आने वाले हैं, English language comprehension में आप देखेंगे, तो English language, vocabulary, grammar, sentence, structure, synonyms, antonyms, correct uses, इनके क्या क्या होंगे, वो सब आएगा, skill test भी होगा, आपका sthenography, graphy के लिए कि आपको sthenography आती है यह नहीं आती, इसके लिए आप जो भी candidate इस exam को qualify करेंगे, computer वाले को, उनका skill test लिया जा उनको जो है, दस मिनट की जो है, इंगलीस में और हिंदी में होगी, dictation होगी, as opted by the candidate in the online form, अगर वो online form में इंगलीस में लेता है, तो English में dictation होगी, नहीं तो हिंदी में होगी, at that speed of, 100 words per minute, 100 word type, जो की speed होनी चाहिए, आपकी per minute में, sthenograph for grade C के लिए, और आप sthenograph for grade D के तो इसका मलब यह है कि grade D का post जो है, वो आपका अच्छा है शायद, कि उसमें जो है, वो आपका जो है, the matter will have to be transcripted on computer, computer पी लिखा जाएगा, type किया जाएगा आपके द्वारा, आप देख सकते हैं कि भाई, skill test में आप देखेंगे, तो English में जो होगा, time duration आप देख लीजए इस्टिनोग्राफर grade D में English language में skill test जो हो रहा है, वो पचास minutes का होगा, और in minutes time duration for the candidate, जो कि eligible है, scribe के लिए, यानि disabled candidate है, फिर ऐसे candidate है, जो अपने exam लिखने में disabled है, देने में disabled है, और वो किसी scribe को arrange कर रहे हैं अपने exam के लिए, ऐसे सी आपका scribe allowed का arrange करवाता है, क्योंकि ये government exam है, तो वो भी आप करवा सकते हैं, खुझ से भी arrange कर सकते हैं, तो उनको जो है 20 minute extra मिल जाएगी, 50 minute के exam में, तो इस तरीके से आपका होगा, आप ये पूरा देखेंगे अच्छी से, admission to the examination आप को बताई दिया गया है, computer exam सबसे पहले लिया जा रहा है, उसके बाद skill test लिया जाएगा, ये आपके जो document जैसे आपको मैंने बताया भी एक ID proof आप जरूर लगाएंगे form बरते में, जैसे voter ID card हो सकता है, driving license, pen card, passport, अधार कार्ड जैसी चीजों में से कुछ भी एक हो सकता है, school college का ID card भी यहाँ पर ले लिया जाएगा, document verification होगी आपकी जब आपका exam हो जाएगा, और आप select हो जाएगे, मान लिजे आपका interview जो हो रहा है, आपके skill test के बाद, तो उसमें आपको यह सब चीजे दिखानी है, अब आप इसमें आगे बढ़ेंगे, तो mode of selection आपको बताई दिया है, जो आप computer based exam है, उसमें आपको 30% marks लाने है, total में से, मान लिजे आपको total उपर आपी pattern दिखाया, वो जितने भी marks का था, उसमें से 30% marks आप लिया है, उस सूपर लिया है, तो आप qualify माने जाएगे, सेम इसी तरीके से, reservation category में आप देखेंगे, तो EWS में 25% लिया है, other category जो आपके SCHTS में 20% लिया है, यह 20% marks है, not occupy 20 marks नहीं है, 20% marks है, resolution of tie cases मतलब यह होता है, मान लिजे, कि आप और आपके साथ जो और candidates ने exam दिया, उनके भी same number आते हैं, तो ऐसे में जिस exam के, जिस candidate के part 1 में mark जब से जब से जब से ज़ादा होंगे, उसको जो है, preference मिलेगी, उसको पहले job दी जाएगी, या उसके scores को अच्छा माना जाएगा, उसको जो है, rank दी जाएगी, पहले, जो पहले rank होगी, उसको मिलेगी, अगर मान लिजे, उसमें same है, तो part 2 जो आपका रहेगा exam का, general awareness का, उससे आपका देखा जाएगा marks, फिर इस तरीके से जो है, tie case solve होएगा, आप देखिए, आप कोई candidate को सबको pattern follow करना है, exam का भाई, जो आपका admit card आएगा, exam देने जाना है, center पे, सारा process follow करना है, नहीं करेंगे, तो यहाँ पे आपके लिए, जो है, government rules के साब से, जो है actions यही है, departments होते हैं, जो government rules के साब से होते हैं, commissions, decision, final, अब मैं बात करता हूँ, यहाँ पे, यह important instruction है, इसको आप चाहें, तो देख सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं, हम यहाँ बात करेंगे, certificate regarding physical limitation, जो candidate physical limitation के कारण, माल लीजा, exam नहीं लिख सकते, तो वो इस certificate को fill करेंगे, औ इसमें जो है, medical officer जो भी होंगे, उसके sign कराएंगे, stamp लगवाएंगे, और इसके बाद इसको submit करेंगे, form के साथ, जिससे कि उनको scribe allowed किया जाए, exam के लिए, आप देख सकते हैं, वो ही लिखा है, अब next ही हाँ पर यह है, यह disabled candidate का certificate है, यह undertaking for using own scribe, अगर आप खुद से scribe arrange क करेंगे, तो यह certificate भर के submit करेंगे, यह आपको अभी ही decide कर लेना है, form भरते समय, scribe वाला facility, जो भी कुछ है, वो सब अभी कर लेना है, ऐसा ना हो कि आप बाद में सोचें इसके लिए, form भरने के लिए, OTR मैंने आपको बताई दिया है, उस सब आपको करना होगा, यह आप screenshot के तरीके से भी बताया होगा है, कि registration कैसे होगा, इसके form कैसे भरा जाएगा, वो भी मैंने आपको भी बताई दिया है, इसमें उसके भी screenshot आपको दिख जाएंगे, form भरने के बाद आप देख सकते हैं, यह आपका जो यह form है, जो कि government civil employee है, और उनको यह इस relaxation चाहिए, तो यह certificate भर के submit करें, यह defense personal होंगे, जो army navy जैसे जगाउ से apply कर रहे है, with the armed forces on the, तो वो लोग इसको भर देंगे, यह ex-servicemen के लिए, army को defense personal वाला भरना है, army वाले candidate को, और ex-servicemen को यह भरना है, ex-servicemen में बहुत सारे category होते हैं, आप इसको देख सकते हैं, यह SCHT का certificate का form है सेम इस तरीके से आप देखेंगे, तो यह OBC candidate के लिए form है, यह EWS candidate को form बरना है यह वाला, certificate form, यह disabled candidate को बरना है, अब हम बात करते हैं, essential qualification आप देख सकते हैं, हमने उपर भी बात करी थी, वैसे तो यहाँ यही लिखा है, कि आपको जो intermediate, बार भी पास होना जरूरी है, qualification code, certificate course होना चाहिए, certificate course, diploma BA, यह सारी चीज़े करी हुई है, अगर आपने, तो accept होंगी, लेकिन minimum qualification 12th मांगी गई है, क्योंकि इस्ठीनोग्राफर का post है, इस वज़े से, बाकि आपने यह सब करा हैं, तो ठीक है, यह भी accept होंगे, यह आप देख सकते हैं, यह आप देख सकत फोटो को अप्लोड कर सकते हैं, फॉर्म भरते में, बागी सारे नहीं कर सकते हैं, बागी सारे जोग को दिख रहे हैं, physical efficiency test लिया जाएगा, यह आपर, physical standard test होगा, medical standard test लिया जाएगा, medical examination होगा, मतलब आपका medically check किया जाएगा, fitness आपकी सब कुछ, यह आप देख लेंगे, physical standard जो है, वो personals के लिए जो check कर रहे हैं यह आपर, वो यही है, कि आप अगर western Himalai region से apply कर रहे हैं, तो minimum height आपकी 158 cm से ली जा रही है, minimum weight भी देखा जाएगा, तो यह सब आप देख लेंगे, minimum height, weight जो भी है आपका, तो इस तरीके से पूरा notification discuss हो चुका है, कुछ ऐसा रहा नहीं है, जो हमने छोड़ दिया हो, हम मैं आपको यह बता देता हूँ कि form apply कैसे होगा, पूरा notification में short में आपको बता हूँ, तो इस्ट्रीनोग्राफर grade C और grade D, दौनों के लिए notification है, जो भी eligible candidates हो apply कर सकते हैं, 12th pass candidates के लिए हैं, किसी भी stream से apply कर सकते हैं, किसी भी state से apply कर सकते हैं, इंडिया के अंदर किसी भी राज्ये से, और form की fees जो है, वो 100 रुपे हैं, और इसमें salary जो है, वो काफी अच्छी salary है, और इसमें जो है, 46 hundred का grade पे हैं, कहीं-कहीं जो है 42 hundred का grade पे है, यह salary से अलग होगा, salary में नहीं होगा, यह उससे अलग है, शीनोग्राफर का काम होता है, typing का, जो कि भाई, इक speed में होनी चाहिए, जो आपको बताई भी जा रही है, आप देख रहे हैं, कि आप अगर test में जितनी speed रखी गई है, कि भाई, one minute में 100 words, तो इतना आप अगर कर पा रहे हैं, तो आपको इसकी और ज़्यादा speed होनी चाहि करेंगे, अपना जो भी आपका registration ID हो, password हो सब डाल दीजे, फिर आप इस तरीके से login कर लेंगे, अभी अभी error आए है, इसको हम जो है, इसको मैं डालता हूँ इस पास फिर से, देख इस तरीके से login, इस तरीके से login, करेंगे, आप, आप देख रहे हैं, आप यहाँ पर जैसे stenographer grade C और grade D के examination का notification मुझे दिखाया जा रहा है, यह आप देख सकते है, notification लिखाओ भी हुआ, यह notification, तो इस पर आप click करके पूरा read कर सकते हैं, नहीं तो आपको description में मिल जाएगा, apply पर click करके आप apply करेंगे, तो प के लिए आप सभी का धन्यवाद.